आज की इस वीडियो में वर्ल्ड की नदियों के 11 अचूक जो क्वेश्चंस हैं वो मात्र दो सेकंड में उनका जवाब आप दोगे हर सरकारी नौकरी के एग्ज़ाम के अंदर, क्योंकि ये gk की बहुत ही ज़बरदस्त Trick है जो कि आज ही मैंने बनाई है। ये जो ये दूसरी Trick है जो मैंने आप लोगों से वीडियो के सहारे शेयर की है। इससे पहले वाली Trick में मैंने अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के बारे में डिस्कस किया था। तो आपको मैं चैलेंज करता हूं कि ये 11 के 11 क्वेश्चंस आप अगर देखेंगे, ये वीडियो पाँच मिनट से भी कम होगा। आप लोगों को भूल कर दिखाने का चैलेंज करता हूं, ज़िंदगी भर नहीं भूल पाओगे। अगर आप नहीं भूलें तो मेरे को आपका मोटिवेशन चाहिए, रीइंफोर्समेंट चाहिए, तो आप लाइक ज़रूर करें, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए 11 के 11 क्वेश्चन ये आते हैं, इससे बाहर नदियों के क्वेश्चन नहीं आते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन आता है, दुनिया की सबसे लंबी नदी कौन सी है। अब देखिए सबसे लंबी नदी है नील। एक Trick से आपको याद करना है कि दुनिया की सबसे लंबी नदी का पानी नीला है, तो कभी नहीं भूल पाएंगे, नील। दूसरा है यूरोप की सबसे लंबी नदी। देखिए यूरोप की अगर हम बात करें तो यूरोप की सबसे लंबी नदी है वोल्गा। सीधी Trick है यहाँ पर याद करने की, कोई भी ऐसी नदी नहीं है जिसके नाम के ऊपर हिंदी में ऐसी मात्रा आती हो। जब भी आपको यूरोप का नाम पूछे कि यूरोप की सबसे लंबी नदी कौन सी है, तो आंसर रह जाएगा वोल्गा। यूरोप के अंदर भी आप देखते हैं यू के बाद क्या आता है, यूरोप। तो याद रखना इसके आंसर में भी जो ये मात्रा वाला नाम है वो शुरुआत में ही आ जाएगा, वोल्गा। तीसरी देखिए एशिया की सबसे लंबी नदी। इसको याद करने का इन दोनों से सबसे आसान तरीका है। एशिया में लास्ट कहाँ से खत्म हो रहा है ये शब्द, या से शुरू हो रहा है, इसका आंसर भी या से आएगा, यांगत्से। देखिए एशिया में बहुत सारे देश आते हैं, एशिया के अंदर हमारा भारत देश भी आता है, लेकिन ये नदी भारत की तो है नहीं, ये है चीन की नदी। कहाँ की? चीन की। ये चीन की सबसे लंबी नदी है। तो एशिया की सबसे लंबी नदी चीन की है, जो है यांगत्से। इसको याद करने का तरीका है, एशिया का अंतिम या होता है और इसका आंसर भी या से शुरू होता है। पसंद आई ना तो लाइक का बटन दबाएं। आगे देखिए, आगे है उत्तरी अमेरिका की सबसे लंबी नदी और उससे अगला है दक्षिणी अमेरिका की सबसे लंबी नदी। अब देखिए ये कॉन्टिनेंट है, उत्तरी अमेरिका और दक्षिणी अमेरिका। आपको बिल्कुल एक अच्छी Trick बताता हूं यहां पर। देखिए उत्तरी अमेरिका की सबसे लंबी नदी का क्वेश्चन आपसे पूछे तो बोल देना एम सॉरी, एम सॉरी सीपी। क्या बोल देना? एम सॉरी सीपी, मुझे नहीं आता। क्यों बोलना है? क्योंकि दो नदियां हैं इसकी, मिसोरी और मिसिसिपी। बिल्कुल याद हो गई होगी। उत्तरी अमेरिका का नाम आते हैं एम सॉरी। अब दक्षिणी अमेरिका का नाम आते ही इससे भी आसान Trick है। देखिए जब भी बात आएगी दक्षिणी अमेरिका की, तो यहां पर अमेरिका में देखो अमेरिका जब आप लिखते हो तो शुरू के दो वर्ड आते हैं अमे, तो दक्षिणी अमेरिका की अमेजन होगी। तो याद रखना, उत्तरी अमेरिका का क्वेश्चन पूछे तो एमसोरी सिपी, तो मिसोरी मिसिसिपी, और अगर दक्षिणी अमेरिका का पूछे तो दक्षिणी अमेरिका में आपको तो आंसर खोजने की भी जरूरत नहीं, अमे से अमेजन। ठीक है दोस्त, आगे देखिए, इनकी लंबाई भी मैंने साथ के साथ दे दी है, आप स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा। अगर आप लोग संख्या में मेरे साथ ज़्यादा जुड़े तो मैं Telegram Group बना दूंगा, जिससे दिन की कम से कम 15-20 वीडियो आपको मिल जाएं। तो ठीक है दोस्तों, हमारे को सब्सक्राइब कीजिएगा। अब देखिए, ये तो थे कॉन्टिनेंट। अब अगला क्वेश्चन है यूएसए का। यूएसए क्या है? एक कंट्री है। यूएसए की सबसे लंबी नदी कौन सी है? देखिए, यूएसए की भी सबसे लंबी नदी बोल दे तो बोल देना एमसोरी, मिसोरी और मिसिसिपी, इसको भी आपको एमसोरी बोल देना है। तो उत्तरी अमेरिका की सबसे लंबी नदी को और यूएसए की सबसे लंबी नदी को एमसोरी बोल देना, और दक्षिण अमेरिका की सबसे लंबी नदी में अमेरिका के अमे को उठा लेना, अमेजन आपकी लंबाई हो जाएगी। अब देखो, अगला जो क्वेश्चन आता है वो आता है चीन की सबसे लंबी नदी कौन सी है। अब देखिए, आपको मैंने बताया था कि एशिया की सबसे बड़ी, सबसे लंबी नदी कौन सी है? यांगत्जे, और ये कहां पर है? चीन में। तो चीन की सबसे लंबी नदी यांगत्जे होगी। आगे देखिए, भारतीय महाद्वीप की सबसे लंबी नदी। अब आप यहां पर कंफ्यूज हो जाएंगे और आप बोलेंगे यांगत्जे होनी चाहिए। देखिए, ये एशिया में तो आता है चाइना, लेकिन ये हमारे भारतीय उपमहाद्वीप में नहीं आता। देखिए आप यहाँ पर देखिए, मेन मेन देश आते हैं भारत, पाकिस्तान, भूटान, नेपाल, बांग्लादेश, श्रीलंका, मालद्वीप, लेकिन यहाँ पर चाइना नहीं आता है। इसलिए जब आप भारतीय महाद्वीप की सबसे लंबी नदी की बात करेंगे तो वो सिंधु होगी, क्योंकि दोस्त सिंधु तो हमारे देश की है और इन सभी देशों में सबसे बड़ा देश हमारा है, तो यहाँ पर सिंधु आंसर आएगा। अब जब भी अगले इंटरेस्टिंग है इतनी Trick कि आप हंस हंस के पागल हो जाओगे, प्यार हो जाएगा आपको इस वीडियो से, इस Trick से, कि ऑस्ट्रेलिया के सबसे लंबी नदी कौन सी है। आपको बोलना ऑस्ट्रेलिया की सबसे न, सबसे लंबी नदी मेरी डार्लिंग के घर के किनारे है। तो ऑस्ट्रेलिया की सबसे लंबी, सबसे लंबी नदी का नाम है मुरे डार्लिंग। सीधा आपको याद रखना है, ऑस्ट्रेलिया की सबसे लंबी नदी मेरे डार्लिंग के घर के पास है, तो आंसर होगा मुरे डार्लिंग। आगे देखिए, यूनाइटेड किंगडम की जो सबसे लंबी नदी है उसको याद करने की Trick मैंने अभी बैठे-बैठे निकाली और बहुत मजा आया मुझे। देखिए, यूनाइटेड किंगडम की सबसे लंबी नदी सेवरन होगी। इसको Trick से कैसे याद करेंगे? अब देखिए, यूनाइटेड किंगडम की अगर बात आती है तो यहाँ पर बहुत सारे देशों का ये जोड़ है, किसी एक देश को तो आप यूनाइटेड किंगडम बोलते नहीं। तो यूनाइटेड जो किंगडम है दोस्त, वो बहुत सारे देशों से मिलकर बना है, तो उनकी कुछ संख्या होगी, तो इसकी नदी के नाम में भी संख्या होगा सेवरन। ये किससे मिलता जुलता है? इंग्लिश के सेवन से। तो ऐसे आप बिल्कुल नहीं बोल सकते। अब विश्व की सबसे बड़ी नदी, अब देखिए यहाँ पर जो पहला था वो सबसे लंबी नदी थी, तो आपको याद करना है सबसे लंबी नदी का जो पानी है वो नीला है, तो नील होगी। लेकिन यहाँ पर सबसे बड़ी नदी, अब देखिए ये तो होता है लंबा होना, लेकिन मान लीजिए ये नील नदी है, ये इतनी लंबी है, इसके नीचे ये, ये अमेजन है। अमेजन मैं बना के दिखा रहा हूं आपको दूसरे कलर से। ये अमेजन आपने देखी कि ये इससे काफी चौड़ी है, तो याद रखना पानी सबसे ज़्यादा अमेजन में है। अब देखो आपसे अगर मैं ये पूछूं कि वर्ल्ड में आपको पानी की सप्लाई करनी है और सबसे ज़्यादा पानी आप कैसे भेज सकते हो, तो अमेज़न के द्वारा भेज सकते हो। तो याद रखना विश्व की सबसे लंबी नदी तो आपकी नील होगी, लेकिन सबसे बड़ी नदी पानी की मात्रा में अमेजन होगी। और लास्ट का जो क्वेश्चन आता है वो ये आता है कि वर्ल्ड की सबसे गहरी नदी कौन सी है। अब देखिए गहरा होना होता है डीप, डीपेस्ट रिवर आपको बतानी है। देखिए वो है अफ्रीका में। कहां पर? अफ्रीका में। अब देखिए आप लिखिए इसको अफ्रीका, तो इसका लास्ट वाला वर्ड उठा लो, का, कांगो में। सीधी सी बात है, कांगो है। तो विश्व की सबसे गहरी नदी कहां पर है? अफ्रीका में। और अफ्रीका का लास्ट वाला ये उठा लो तो का से कांगो। अब मुझे बताइए कि ये जो मैंने आप लोगों को करवाया है Trick से सारी चीजें, ग्यारह अचूक सवाल, आपको अगर मैं एक बार एक मिनट दूं और बोलूं कि इनके आंसर आपको देने हैं तो आप हमेशा इसके आंसर दे देंगे। दोस्त आपको पता है ये मैंने Trick क्यों बनाई टाइम लगा के? ये इसलिए बनाई क्योंकि जो मैंने पहली वीडियो डाली चैनल पे आप लोगों ने उसे बहुत ज़्यादा प्यार दिया और आपके भाई का जो है प्यार, प्यार का ही भूखा है दिल। तो आप ज़रूर इस वीडियो को लाइक करें अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो, क्रिएटिविटी अच्छी लगी हो। आगे भी आपकी अनलिमिटेड वीडियोज़ आती रहेंगी जितना ज़्यादा आप लाइक शेयर करते रहेंगे। माना हम नए हैं इस चीज़ में, GK के उसमें, लेकिन ऐसा तो नहीं है कि क्रिएटिविटी दुनिया में ख़त्म हो गई है। नेक्स्ट वीडियो में मिलता हूं दोस्तों। Thank you so much. आप मेरे चैनल के अब शुरुआती हैं तो मुझे काफ़ी अच्छा लगा। नेक्स्ट वीडियो में मुलाकात करते हैं।